हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 Apr से लेकर 17 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और अभी करेंटली मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अगर व्हाट्सएप मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए। और देखिए, जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप अगेन मैं कहूँगी व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज मुझे करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of wands reverse and splitting apart. और देखिए, स्प्लिटिंग अपार्ट का कार्ड बहुत ही क्लियरली किसी चीज़ में एक सेपरेशन आने की बात करता है, डिस्टेंस आने की बात करता है, एक you know चीज़ों के स्प्लिट होने की भी बात करता है। और ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए पार्टनरशिप हो सकती है, कुछ लोगों के लिए देखिए प्रॉफिट हो सकता है, या फिर से मैं कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकती है जो स्प्लिट हो रही है या फिर जिसको लेकर एक डिस्टेंस आप महसूस कर रहे हैं। आपका गोल हो सकता है, आपका मकसद हो सकता है। और फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ हो सकती है। ये कार्ड कहीं एंडिंग और बिगनिंग की भी बात करता है, तो कुछ ऐसा भी कुछ लोगों के लिए रह सकता है। और कहीं इसी वजह से मन ही मन हो सकता है कि आप बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि आप लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना चाहते हैं, फ्यूचर रिलेटेड गोल्स बनाना चाहते हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। करंट सिचुएशन पे आपको फोकस करना पड़ रहा है या फिर आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और देखिए, ये कार्ड कहीं वेटिंग एंड अलाउइंग वाली एनर्जीज़ की भी बात करता है। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ का वेट, किसी चीज़ का इंतज़ार भी रह रहा है। और देखिए, ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा।
कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पीछे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और उसी के ही आउटकम रिजल्ट का आप वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए कोई न्यूज़ हो सकती है, फ़ोन कॉल हो सकता है, मैसेज हो सकता है। अगेन मैं कहूँगी कि किसी चीज़ का इंतज़ार आप कर रहे हैं और ये वेटिंग वाला पीरियड थोड़ा सा डिफ़िकल्ट रह रहा है, या मैं कहूँगी कि इतना आसान आपके लिए नहीं हो रहा है इसी चीज़ का या फिर किसी भी चीज़ का इंतज़ार करना। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of cups reverse and the corners of the mouth. और देखिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड टैरो में कहीं हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है, फैमिली की बात करता है, क्लोज वंस, लव्ड वंस की बात करता है, सेलिब्रेशन की बात करता है, इमोशंस, फीलिंग्स की भी बात करता है। और इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों पे आपका फोकस तो है, लेकिन साथ ही साथ इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले भी इस वीक रह रहे हैं। यानी कि एक हैप्पीनेस है, एक जॉय है, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी रह रही है। आप अपनी family, loved ones, close ones के साथ टाइम तो स्पेंड कर रहे हैं, लेकिन उस तरीके का टुगेदरनेस या तो नहीं हो रहा है या फिर आप नहीं महसूस कर पा रहे हैं। और देखिए कोई सेलिब्रेशन अगर है या फिर आप प्लान कर रहे हैं तो उससे भी रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले इस वीक रह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए the corners of the mouth का कार्ड कहता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी वेलबींग, अपनी हेल्थ पे फोकस करें। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि ऐसा आप करना चाह रहे हैं लेकिन उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड ये भी कहता है कि किसी चीज़ को आप कंप्लीट करना चाह रहे हैं और कहीं you know उस तरीके से वो चीज़ कंप्लीट नहीं हो पा रही है, कुछ डिलेज हो रहे हैं, चीज़ें पोस्टपोन हो रही हैं। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Pisces की वीकली रीडिंग है, हो सकता है कि इस वीक उस तरीके से चीज़ें ना हो रही हों, लेकिन देखिए नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा और हो सकता है कि नेक्स्ट वीक में ये चीज़ें कंप्लीट हो जाएं या फिर जो आप चाह रहे हैं वो आपको मिले। और देखिए कहीं डीपर लेवल के लिए दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं या फिर किसी भी लेवल पे परेशान कर रही हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन्हीं चीज़ों को आप let go करें, पुरानी चीज़ों को एंड करें और नई चीज़ें अपनी लाइफ में आएँ, नए तरीके से चीज़ों को डील करें, या फिर कोई भी नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे अगर हो रही है उसको आप बहुत ही हैप्पीली you know welcome करें या फिर उसके लिए एक एक्सेप्टेंस आप लेकर आएँ।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्डिनल मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है be bold and make the first move. तो हो सकता है कि किसी चीज़ को आप शुरू करना चाह रहे हैं या फिर कोई चीज़ आप करना चाह रहे हैं और साथ ही साथ एक फियर है, एक इनसिक्योरिटी है और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी आप इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए Pisces, किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि आप पहला कदम लें और पहला कदम ही सबसे मुश्किल होता है। जैसे ही आप फर्स्ट स्टेप लेते हैं, अपने आप रास्ते खुलते हैं, अपने आप आपको डायरेक्शन मिलती है और आपको पता ही नहीं लगता कब you know आप उस चीज़ को अचीव भी कर लेते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि फर्स्ट स्टेप थोड़ा सा टफ होता है, लेकिन आप फर्स्ट स्टेप ले लेते हैं तो बाकी चीज़ें खुद ब खुद हो जाती हैं। और यहाँ पे कार्ड भी आपको यही मैसेज दे रहा है, be bold and take the first step. तो करेजियसली चीज़ों को डील करें, आप किसी भी चीज़ से घबराएं ना और बहुत ही बोल्डली अपने मकसद, अपने गोल के डायरेक्शन में आप फर्स्ट स्टेप इस वीक ज़रूर लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया।